हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको सूचना अधिकार डालने का सबसे सरल तरीका बताएंगे। दोस्तों, सूचना का अधिकार प्रत्येक भारतीय का मौलिक अधिकार है और जब आप किसी चीज़ के बारे में जानेंगे तभी आपको जानकारी। तो आज हम आपको सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के बारे में बताना जा रहे हैं। दोस्तों, इस इसको जानने से पहले आपको यह जानना ज़रूरी है कि सूचना अधिकार किस लिए डाला जाता है। दोस्तों, मान लीजिए कोई रोड बन रही है और आपको ये पूछना है कि उस पर कितना बजट पास हुआ है, इसके लिए, या मान लीजिए आप किसी भी सरकारी जानकारी, वह किसी भी विभाग की हो, आप उस पर सूचना अधिकार डाल सकते हैं और आप उससे सूचना ले सकते हैं, चाहे वो कौन सा भी विभाग हो, और हर अधिकारी को वह सूचना देनी पड़ेगी। मगर एक शर्त है इसमें, क्योंकि सूचना आप जहाँ डाल रहे हो वो सरकारी संस्था होनी चाहिए। दोस्तों, आज हम बात करते हैं इसको फॉर्म भरने की बात। तो इसमें सेवा में जन सूचना अधिकारी, आप फॉर्म देख लीजिए, कुछ इस प्रकार का फॉर्म होगा। ज़रूर नहीं है आप यही फॉर्म लें, आप सादा कागज़ पर ये सभी नाम और ये सभी डाल सकते हैं। इसके बाद आप सादा कागज़ पर भी सूचना अधिकार के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले श्रीमान सूचना अधिकारी, यहाँ पे बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय, जरूर नहीं है आप ये भी डालें, जिस विभाग से डाल रहे हैं आप उसका नाम, जैसे मान लीजिए मैंने बेसिक शिक्षा अधिकारी को डाला है, उसका नाम डाल दिया है। उसके बाद जनपद कानपुर, आवेदक का नाम जो भी आपका नाम हो, शिवम कुमार। और यहाँ जहाँ पे आपको जानकारी मंगानी हो अपने पास, वहाँ पे अपना पता पूरा यहाँ पे डाल दें, जहाँ पे आपको जानकारी। और यहाँ पे आप अपना मोबाइल संख्या जो भी हो, चौरासी पैंतालीस जो भी कुछ हो, यहाँ पे डाल दें। आवेदक की दिनांक, यहाँ पे आवेदक की दिनांक डाल दें। उसके बाद कार्यालय का नाम, जहाँ पे आपको सूचना अधिकारी, जहाँ पे आपको सूचना लेनी हो जिस विभाग से, यहाँ पे बेसिक शिक्षा विभाग मैंने डाला है। अगर आपको पीडब्ल्यूडी से लेनी है तो पीडब्ल्यूडी डाल सकते हैं, कुछ भी आप डाल सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद अपना यहाँ पे चाही गई जानकारी, यहाँ पे अपना विवरण दें कि आपको कौन सी जानकारी लेनी है, और ज़्यादा लंबा न खींचते हुए आप दो पॉइंट, जो भी पॉइंट है अंत में ये दो तीन पॉइंट डाल दें आप। जो भी पॉइंट, मान लीजिए मैंने वेतन की डाला तो वेतन रुकने का कारण बताने का कृपा करें, या मान लीजिए आपने किसी रोड संबंधित डाला है तो उस पर कितना बजट पास हुआ वह बताने की कृपा करें। ठीक है, उसके बाद आपको नकल, कार्य निरीक्षण रिकॉर्ड, जो कि मान लीजिए आपको कार्य निरीक्षण, अगर आपको किसी की नकल चाहिए है किसी डॉक्यूमेंट्स की तो आप इस पर क्लिक, कार्य निरीक्षण, आपका कार्य निरीक्षण करवाना है तो आप इस पर क्लिक करें। उसके बाद आपको यहाँ पे दी गई है क्रमांक संख्या, इसके लिए आपको एक पोस्टल ऑर्डर लेना पड़ेगा जो कि आप डाकघर से ले सकते हैं। वह कुछ उसका आधा भाग कटा हुआ मेरे पास है, देख सकते हैं आप। उस पर कोई नंबर डला होता है, ये देखिए, ये नंबर आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद इसका आधा भाग अपने पास रख लेना है और उसका आधा भाग इसके साथ चला जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको दिनांक, जिस दिनांक को डा, डाली गई है सूचना, वो अगर आप मान लीजिए गरीबी रेखा से नीचे आ रहे हैं तो आप अपना बीपीएल कार्ड की संख्या लिख सकते हैं। इसके बाद अपना यहाँ पर हस्ताक्षर करें। इसके बाद आप इसे फोल्ड करके और कुछ इस प्रकार के लिफाफे में आप रख सकते हैं। दोस्तों उसके बाद इस लिफाफे के अंदर रख के आप अपना यहाँ पर नाम डाल सकते हैं और यहाँ पर पता, जिस कार्यालय को अपना आपको भेजना है उसका यहाँ पे आपको पता डालना है। मान लीजिए बेसिक शिक्षा कार्यालय कानपुर, इसको आपको पता, और यहाँ पे एक तेलसी टिकट लगानी है। उसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस से ये पर्ची, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये पर्ची आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये अपने पास रखनी है। मान लीजिए 35 दिन के बाद आपको सूचना नहीं मिल मिल रही है तो आप प्रथम अपील कर सकते हैं और इस पर जिस अधिकारी को सूचना दी गई है उसने लापरवाही की है उस पर दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन के हिसाब से फाइन भी लग सकता है। दोस्तों मेरी जानकारी आपको कैसी लगी है? अगर मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी है तो चैनल सब्सक्राइब करिए और अगर मान लीजिए आपको किसी भी प्रकार की परेशानी आ रही है सूचना अधिकार से संबंधित तो आप कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएँ।